दोस्तों, मोबाइल हो या कंप्यूटर, वहाँ पर आपने कैश मेमोरी के बारे में तो सुना ही होगा। वैसे अगर मेमोरी की बात करें तो बहुत सारे लोगों के दिमाग में मेमोरी से नाम आता है हार्ड डिस्क का और रैम का, लेकिन यहाँ कैश मेमोरी क्या होती है और ये किस तरीके से काम करती है, ये जानेंगे हम इस वीडियो में। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अभिमन्यु भरद्वाज और मैं आपका स्वागत करता हूं my big guide smart class में। और आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कैश मेमोरी क्या होती है। तो ये वीडियो लास्ट तक देखिएगा, आपके बहुत काम आएगा। दोस्तों, अगर कैश मेमोरी की बात करें तो ये मेमोरी होती है सीपीयू के अंदर, यानी आपके माइक्रो प्रोसेसर के अंदर, और ये बहुत तेज़ी से काम करती है। अगर देखा जाए तो ये मेमोरी हार्ड डिस्क और रैम के मुकाबले बहुत छोटी होती है, लेकिन ये उनसे कई गुना तेज़ होती है। और इस मेमोरी में वो प्रोग्राम्स, वो निर्देश सुरक्षित रहते हैं जिनकी ज़रूरत बार-बार पड़ती है सीपीयू को। कैश मेमोरी को सीपीयू की मेमोरी भी कहा जाता है। सीपीयू जिन प्रोग्राम्स और निर्देशों को बार-बार इस्तेमाल करता है उनको वो कैश मेमोरी में सुरक्षित कर लेता है। और सीपीयू कोई भी डाटा प्रोसेस करने से पहले सबसे पहले कैश मेमोरी को ही चेक करता है। उसके बाद अगर कोई फाइल उसे वहाँ नहीं मिलती है तब वो आपकी रैम को चेक करता है। तो इस तरीके से कैश मेमोरी बहुत तेज़ी से काम करती है। चलिए इसके बारे में एक उदाहरण जान लेते हैं। कैश मेमोरी को आप और भी ज़्यादा अच्छे से समझ सकते हैं। मान लीजिए आपको पैसे की बहुत ज़रूरत है, तो सबसे पहले आप कहाँ जाएंगे? सबसे पहले आप अपना पर्स चेक करेंगे। उसके बाद आपने घर में कहीं पैसा रखा होगा, अगर ज़रूरत होगी उससे ज़्यादा पैसों की, तब आप अपने घर की कबर्ड में जाके चेक करेंगे। और अगर और भी ज़्यादा पैसों की ज़रूरत है तब आप बैंक में जाएंगे और वहाँ से पैसा निकालेंगे। तो उदाहरण के लिए जो बैंक है वो आपका हार्ड डिस्क ड्राइव है और जो आपके घर की कबर्ड है उसको हम रैम मान लेते हैं, और जो आपका पर्स है वो आपकी कैश मेमोरी है। वहाँ पर आप सबसे तेज़ी से, यानी जब भी ज़रूरत पड़े बहुत तेज़ी से आप वहाँ से पैसा निकाल सकते हैं। कभी भी कबर्ड तक जाने में आपको टाइम लगेगा तो आप अपने पर्स से बड़े आराम से पैसा निकाल सकते हैं। तो ये जो पर्स है वो आपकी कैश मेमोरी है। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि आपके प्रोसेसर को रैम से डाटा पढ़ने में लगभग 180 नैनो सेकेंड लगते हैं। और आपकी जानकारी के लिए ये भी बता दूं कि एक सेकेंड में लगभग एक अरब नैनो सेकेंड होते हैं। वहीं कैश मेमोरी से जब सीपीयू डेटा पढ़ता है तो वहाँ केवल 45 नैनो सेकेंड का ही टाइम लगता है। तो ये जो टाइम है वो कैश मेमोरी बचाती है आपके मोबाइल फ़ोन में भी और आपके कंप्यूटर में भी। मोबाइल फ़ोन में भी कैश मेमोरी इसी तरीके से काम करती है। आप कोई सॉफ्टवेयर चला रहे हैं, उस समय उसने जो डेटा डाउनलोड किया है वो आपकी कैश मेमोरी में स्टोर हो जाता है टेम्परेरी तौर पर, और जब दोबारा से आप उस सॉफ्टवेयर को खोलते हैं तो जो फाइलें आपने एक्सेस की होती हैं वो कैश मेमोरी से तुरंत की तुरंत ले ली जाती हैं। लेकिन मोबाइल में जब ये कैश मेमोरी ज़रूरत से ज़्यादा बढ़ जाती है तो वो आपके मोबाइल फ़ोन को हैंग कर देती है। तो इसलिए हम कभी-कभी कैश मेमोरी को क्लीन कर लेते हैं, लेकिन उससे कोई आपके हार्डवेयर पे या सॉफ्टवेयर पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। ये टेम्परेरी फाइलें होती हैं और कैश मेमोरी को सीपीयू अपनी ज़रूरत के हिसाब से दोबारा से बना सकता है। तो आप समझ गए होंगे कैश मेमोरी का छोटा होते हुए भी ये कितनी तेज़ होती है और ये आपके कंप्यूटर और मोबाइल के लिए कितनी लाभदायक भी होती है। इसीलिए हर कंप्यूटर के सीपीयू में कैश मेमोरी ज़रूर आती है। ये तीन एम बी भी हो सकती है, ये छः एम बी भी हो सकती है, ये आठ एम बी भी हो सकती है, और ये जितनी ज़्यादा होगी उतना ज़्यादा आपका प्रोसेसर तेज़ी से काम करेगा। एक चीज़ मैं और बता देता हूँ, प्रोसेसर चाहे आपका ड्यूअल कोर हो चाहे ऑक्टा कोर हो, हर प्रोसेसर के साथ में कैश मेमोरी ज़रूर होती है। अभी कैश मेमोरी भी तीन लेवल की होती है, level one cache memory, level two cache memory और level three cache memory. Level three cache memory जो होती है वो सीपीयू के अंदर नहीं होती है, वो सीपीयू के बाहर होती है, यानी आपके मदरबोर्ड में लगी होती है। और लेवल वन और लेवल टू कैश मेमोरी आपके सीपीयू के अंदर होती है। अब जो बाहर वाली कैश मेमोरी होती है, अगर आपका ड्यूअल कोर सीपीयू है, यानी वहाँ पर दो सीपीयू हैं, तो दोनों सीपीयू के साथ में एक एक कैश मेमोरी अटैच होगी, लेवल वन और लेवल टू। लेकिन जो लेवल थ्री कैश मेमोरी होगी वो दोनों के लिए शेयर्ड होगी, यानी जो लेवल थ्री कैश मेमोरी होगी उसको दोनों सीपीयू इस्तेमाल करेंगे। तो आशा है आप कैश मेमोरी के बारे में समझ गए होंगे और हम आगे भी ऐसे वीडियो लेकर आते रहेंगे आपके लिए जो आपके परीक्षाओं में, आपके एग्जाम में बहुत काम आएंगे। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमें कमेंट करके बताएं कि ये वीडियो आपको कैसा लगा और आप किन विषयों के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं। और हमारी website W W W mybigguide dot com को देखना ना भूलें, क्योंकि आपको वहाँ पर मिलने वाले हैं ढेर सारे ऐसे ही टेक्निकल टिप्स और ट्रिक्स। हम हमेशा आपके लिए ऐसी वीडियो लेकर आते रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।